C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है कक्षा साथ के सामाजिक विज्ञान पाठ्यक्रम के अंतरगत ध्वानी पाठ्य पुस्तक हमारे अतीत भाग दो आईए अब सुनते हैं अध्याय नव का ध्वानी पाठ शीर्चक है क्षेत्रिय संस्कृतियों का निर्मान और आएए अब सुनते हैं पाठ प्रिष्ट संख्या 122 अध्याय नव क्षेत्रिय संस्कृतियों का निर्मान लोगों का वर्णन करने का एक सबसे सामाण्य तरीका है उनकी बोल चाल की भाषा से उन्हें परिभाशिट करना जब हम किसी व्यक्ति को तमिल या उडिया कहते हैं तो आम तोर पर इसका अर्थ होता है कि वह तमिल अथवा उडिया भाषा बोलता है और तमिल नाडू या उडिसा में रहता है इसी तरह से हम प्रतेक क्षेत्र को कुछ खास किस्म के भोजन, वस्त्र, काब्व, नृत्य, संगीत और चित्र कला से जोड़ा करते हैं कभी-कभी हम इन अस्मिताओं को मान कर चलते हैं और सोचते हैं कि ये युग-युगांतरों से अस्तित्व में हैं किन्तु भिन-भिन क्षेत्रों के बीच विभाजक सीमाओं के बनने में समय की भूमी का रही है जिन्हें हम आज क्षेत्रिय संस्कृतियां समझते हैं वे समय के साथ साथ बदली हैं और सच तो यह है कि आज भी बदल रही हैं ये क्षेत्रिय संस्कृतियां जटिल प्रक्रिया से विकसित हुई हैं इस प्रक्रिया के तहट स्थानिय परमपराओं और उप महाद्वीप के अन्य भागों के विचारों के आदान प्रदान ने एक दूसरे को संपन बनाया है जैसा कि हम देखेंगे कुछ परमपराओं तो कुछ विशेश क्षेत्रों की अपनी हैं जबकि कुछ अन्य भिन भिन क्षेत्रों में एक समान प्रती तो होती हैं परंतु इसके अतिरिक्त कुछ अन्य परंपराएं एक खास इलाके के पुराने रीती रिवाजों से तो निकली हैं परंतु अन्य क्षेत्रों में जाकर उन्होंग ने एक नया रूप ले लिया है चेर और मल्यालम भाषा का विकास आये भाषा और क्षेत्र के बीच अन्तह संबंध के एक उदाहरण से अपना विशलेशन आरंभ करें महोदय पुरम का चेर राज्य प्रायद्वीप के दक्षिनी पश्चिमी भाग में जो आज के केरल राज्य का एक हिस्सा है नवी शताब्दी में स्थापित किया गया संभोतह मल्यालम भाषा इस इलाके में बोली जाती थी शासकों ने मल्यालम भाषा एवं लिपी का प्रयोग अपने अभी लेखों में किया वस्तुतह इस भाषा का प्रयोग उप महाद्वीप के सरकारी अभी लेखों में किसी क्षेत्रिय भाषा के प्रयोग के सबसे पहले उदाहरणों में से एक है। इसी प्रिष्ट पर एक काम आपके लिए करने को और वो काम है कि पता लगाएं कि पिछले दस सालों में कितने नए राज्ये बनाए गए हैं। क्या इन में से प्रतेक राज्ये एक अलग ख्षेत्र है। प्रिष्ट संख्या 123 साथ साथ चेर लोगों ने संस्कृत की परंपराओं से भी बहुत कुछ ग्रहन किया। केरल का मंदिर रंगमंच जिसकी परंपरा इस युग तक खोजी जा सकती है संस्कृत के महाकाब्यों पर आधारित था। मल्यालम भाषा की पहली संस्कृतिक कृतियां जो लगभग 12 वी शताब्दी की बताई जाती हैं प्रत्यक्ष रूफ से संस्कृत की रिणी है। यह भी एक काफी रोचक तथ्य है कि 14 शताब्दी का एक ग्रंथ लीला तिलकम जो व्याकरण तथा काव्वे शास्तर विशायक है मनी प्रवालम शैली में लिखा गया था। मनी प्रवालम का शाब्दिक अर्थ है हीरा और मुंगा जो यहाँ दो भाषाओं यानि संस्कृत तथा क्षेत्रिय भाषा के साथ साथ प्रेवोग की ओर संगेत करता है। पाठ में चलने से पहले इसी प्रिष्ट पर एक चित्र और यह है चित्र संख्या एक और यह चित्र है मल्यालम में रचित आरंभिक केरल का एक अभिलेख। आपके लिए कुछ पता लगाने को और यहाँ पर आप पता लगाएं कि आपके घर में आप जो भाशा या भाशाएं बोलते हैं उनका या उसका लेखन में सर्व प्रथम कब प्रयोग हुआ होगा इसी प्रिष्ट पर है चित्र संख्या दो और चित्र संख्या दो में है बाल भद्र, सुभद्रा और जगननात की लगु मूर्तियां ताल पत्र की पांडूलिपी उडिसा आईए अब जलते हैं पाठ में शासक और धार्मिक परंपराएं जगननाती संप्रदाएं अन्य क्षेत्रों में क्षेत्रिय संस्कृतियां क्षेत्रिय धार्मिक परंपराओं से विकसित हुई थी इस प्रक्रिया का सर्वोत्तम उदाहरण है पुरी उडिसा में जगननात का संप्रदाएं जगननात का शाब्दिक अर्थ है दुनिया का मालिक जो विश्णू का पर्यायवाची है आज तक जगननात की काष्ठ प्रतिमा स्थानिय जन जातिय लोगों द्वारा बनाई जाती है जिससे यह तात्परियन निकलता है कि जगननात मूलतह एक स्थानिय देवता थे जिन्हें आगे चल कर विश्णू का रूप माल लिया गया बारहुई शताब्दी में गंग वन्ष के एक अत्यंत प्रतापी राजा अनन्त वर्मन ने पुरी में पुरुशोत्तम जगननात के लिए एक मंदिर बनवाने का निश्चे किया इसके बाद बारह सो तीस में राजा अननंग भीम तृतिये ने अपना राज्य पुरुशोत्तम जगननात को अर्पित कर दिया और स्वयम को जगननात का प्रतिन्यूक्त घोशित किया प्रिष्ट संख्या 124 इस प्रिष्ट पर सबसे पहले एक चित्र बाई और चित्र संख्या 3 और ये जगननात मंदिर पुरी का चित्र है अब आईए सुनते हैं पाठ जियों जियों इस मंदिर को तीर्थ स्थल यानि तीर्थ यात्तरा के केंदर के रूप में महत्तु प्राप्त होता गया सामाजिक तथा राजनितिक मामलों में भी उसकी सत्ता बढ़ती गई जिन्हों ने भी उडिसा को जीता जैसे मुगल, मराठे और अंग्रेजी इस्ट इंडिया कंपनी सबने इस मंदिर पर अपना नियंतरण स्थापित करने का प्रयात्न किया वे सब यह महसूस करते थे कि मंदिर पर नियंत्रण प्राप्त करने से स्थानिय जनता में उनका शासन स्वीकार्य हो जाएगा राजपूत और शूरवीरता की परंपराएं उननिस्वी शतादी में ब्रिटिश लोग उस ख्षेत्र को जहां आज का अधिकांश राजिस्थान स्थित है राजपूताना कहते थे इससे यह समझा जा सकता है कि वह एक ऐसा प्रदेश था जहां केवल अथ्वा प्रमुख रूप से राजपूत ही रहा करते थे लेकिन यह बात आंशिक रूप से ही सकते है ऐसे अनेक समुह थे और आज भी हैं जो उत्तरी तथा मध्धेवर्ती भारत के अनेक ख्षेत्रों में अपने आपको राजपूत कहते हैं यह भी सच है कि राजपूतों के अलावा अन्य लोग भी रहते हैं तथा भी यह अक्सर माना जाता है कि राजपूतों ने राजपूतों को एक विशिष्ट संस्कृती प्रदान की यह संस्कृतिक परंपराएं वहां के शासकों के आदर्शों तथा अभीलाशाओं के साथ घनिष्टता से जुड़ी हुई थी लगभग आठ्वी शताब्दी से आज के राजस्थान के अधिकांश भाग पर विभिन परिवारों के राजपूत राजाओं का शासन रहा तूर्वीरों के आदर्श को अपने हिर्जय में संजोय रखते थे जिन्होंने रणक्षेत्र में बहादूरी से लड़ते हुए अकसर मृत्यू का वरण किया मगर पीठ नहीं दिखाई पाठ पर चलने से पहले इसी प्रिष्ट पर चित्र संख्या चार और ये चित्र है बीकानेर के राजकुमार राजसी का प्रिष्ट संख्या 125 आईए सुनते हैं पाठ राजपूत शूरवीरों की कहानिया काववियों एवं गीतों में सुरक्षित हैं ये विशेश रूप से प्रशिक्षित चारण भाटों द्वारग गाई जाती हैं ये काववि एवं गीत ऐसे शूरवीरों की सुरक्षित रखते थे और उनसे यह आशा की जाती थी कि वे अन्य जनों को भी उन शूरवीरों का अनुकरण करने के लिए प्रेरित एवं प्रोत्साहित करेंगे साधरन जन भी इन कहानियों से आकर्षित होते थे इन कहानियों में अक्सर नाटकिय स्थितियों और स्वामी भक्ति, मित्रता, प्रेम, शौर्य, क्रोध, आदी प्रबल संवेगों का चित्रण होता था एक प्रशन उठता है कि क्या स्त्रियों को भी इन कहानियों में स्थान प्राप्त था तो उत्तर है, जी हाँ, कभी-कभी वे जगडे के कारण के रूप में विद्यमान है जब पुरुष स्त्रियों को जीतने के लिए अथ्वा उनकी रक्षा के लिए आपस में लड़ते थे कहीं-कहीं यह भी चित्रित किया गया है कि स्त्रियां अपने शूर वीर पतियों का जीवन मरण दोनों में अनुसरन करती थी इसी प्रिष्ट पर मानचितर एक और इस मानचितर में वोक शेत्रित दिखाए गए हैं जिनकी चर्चा इस अध्याय में की गई है सती प्रथा यानि विध्वाओं त्वारा अपने मृतक पतियों की चिता पर जिन्दा जल जाने की प्रथा का भी कुछ कहानियों में उल्लेख पाया जाता है इस प्रकार जो लोग शूर वीरता के आदर्शों का पालन करते थे उन्हें अक्सर इस आदर्श के लिए अपने जीवन का बलिदान करना होता था इसी प्रिष्ट पर बाई और एक बॉक्स और आपके लिए कुछ करने को है आपको पता लगाना है तो पता लगाएं कि क्या आपके नगर या गाउ में शूर वीरों या विरांग नाओं की परंपरा रही है यदि हाँ तो ये परंपराएं राजपूतों के वीरता पूर्ण आदर्शों से कितनी समान या भिन नहें अब सुनते हैं पाठ क्षेत्रिय सीमानतों से परे कथक नरित्य की कहानी यदि शूर वीरता की परंपराएं भिन भिन क्षेत्रों में भिन भिन रूपों में मिल सकती हैं तो नरित्य के विशय में भी यही सच है आएए निर्त्य के एक रूप यानि कथक के इतिहास को देखें यह निर्त्य शहली उत्तर भारत के अनेक भागों से जुड़ी है कथक शब्द, कथा शब्द से निकला है जिसका प्रयोग संस्कृत तथा अन्य भाशाओं में कहानी के लिए किया जाता है कथक मूल रूप से उत्तर भारत के मंदिरों में कथा कहानी सुनाने वालों की एक जाती थी ये कथाकार अपने हाव भाव तथा संगीत से अपने कथा वाचन को अलंकृत किया करते थे पंद्रहुई तथा सोलहुई शताब्दियों में भक्ती आंदोलन के प्रसार के साथ कथक एक विशिष्ट नृत्य शैली का रूप धारण करने लगा राधा कृष्ण के पौरानिक आख्यान यानि कहानिया लोक नाट्य के रूप में प्रस्तुत किये जाते थे जिन्हें रास लीला कहा जाता था रास लीला में लोक नृत्य के साथ कथक कलाकार के मूल हाव भाव भी जुड़े होते थे मुगल बादशाहों और उनके अभीजातों के शासनकाल में कथक नृत्य राज दर्बार में प्रस्तुत किया जाता था जहां इस नृत्य ने अपने वर्तमान अभीलक्षन अर्जित किये और वह एक विशिष्ट नृत्य शैली के रूप में विकसित हो गया आगे चलकर यह दो परमपराओं अर्थात घरानों में फूला फ़ला राजस्थान यानी जैपूर के राजदर्बारों और लखनों में अवद के अंतिम नबाब वाजिद अली शाह के संरक्षन में यह एक प्रमुख कला के रूप में उभरा 1850 से 1875 के दौरान यह नृत्य शैली के रूप में इन दो ख्षेत्रों में ही नहीं बलकि आज के पंजाब, हरियाना, जम्मु और कश्मीर, बिहार तथा मध्य प्रदेश के निकट वर्ती इलाकों में भी पक्के तौर पर संस्थापित हो गया इसी प्रिष्ट पर एक चित्र और यह है चित्र संख्या पाँच, इसका शीर्षक है नृत्य की कक्षा लक्ष्मन मंदिर, खजुराहो प्रिष्ट संख्या 127 इसकी प्रस्तूती में क्लिष्ट तथा दृत पद संचालन, उत्तम वेश भूशा तथा कहानियों के प्रस्तूती करण एवं अभिनय पर जोर दिया जाने लगा अनेक अन्य सांस्कृतिक गतिविधियों की तरह कथक को भी 19. तथा 20. शताब्दियों में अधिकांश ब्रिटिश प्रशासकों ने ना पसंद किया फिर भी यह जीवित बचा रहा और गणिकाओं द्वारा पेश किया जाता रहा स्वतन्तरता प्राप्ति के बाद तो देश में इसे 6 शास्त्रिये नृत्य रूपों में मान्यता मिल गई और अब एक बॉक्स और बॉक्स का शीर्शक है शास्त्रिये नृत्य इसमें एक चित्र दिया गया है ये है चित्र संख्या 6 जिसमें कथक निर्थ्यांगनाओं को दिखाया गया है जो एक दर्बार में निर्थ्य कर रही है अब आईए सुनते हैं बॉक्स में वर्णित वृतांत शिर्षक है शास्त्रिय निर्थ्य इस प्रशन का उत्तर देना अक्सर बहुत कठिन होता है क्या हम उस रूप या शैली को शास्त्रिय कहते हैं जिसका विशे धार्मिक हो अथ्वा क्या हम उसे शास्त्रिय इसलिए मानते हैं क्योंकि उसके लिए अत्यधिक कौशल की आवश्यक्ता होती है जो कई वर्षों के लंबे प्रशिक्षन से ही राप्त होता है अथ्वा यह शास्त्रिये इसलिए है क्योंकि यह निर्धारित नियमों के अनुसार ही प्रदर्शित या प्रस्तुत किया जाता है और उसमें विभिन्नताओं को प्रोसाहन नहीं दिया जाता है यह ऐसे प्रशन है जिन पर हमें विचार करने के आवशक्ता है यह भी स्मरणी है कि बहुत से ऐसे दृत्ते रूपों में जिन्हें लोक दृत्ते की श्रेनी में रखा गया है वे विशिष्टताएं पाई जाती है जिन्हें शास्त्रिये रूपों का विशिष्ट लक्षन ब फिर भी यह हमेशा शब्दशह सही नहीं होता है। अन्य निर्त्य रूप जिन्हें इस समय शास्त्रिये माना जाता है इस प्रकार से हैं। भरत नाट्यम, ये तमिल नाडू का है, कथाकली, ये केरल का निर्त्य है, ओडिसी, जो उडिसा का निर्त्य है, कुचीपुरी, ये आंधर प्रदेश का निर्त्य है, और मनिपुरी, जो मनिपुर का निर्त्य है। एक प्रश्ण आपके लिए इस बॉक्स के अंत में और वो प्रश्ण है इन में से किसी एक निरित्य रूप के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करें। प्रिष्ट संख्या 128 पाठ में चलते हैं सन रक्षकों के लिए चित्रकला लगू चित्रों की परंपरा। एक अन्य परंपरा जो कई रीतियों से विकसित हुई वह थी लगू चित्रों की परंपरा। लगू चित्र जैसा की उनके नाम से पता चलता है छोटे आकार के चित्र होते हैं जिन्हें आमतोर पर जल रंगों से कपड़े या कागज पर चित्रित किया जाता है। प्राचीन तम लगू चित्र तालपत्रों अथ्वा लकडी की तख्तियों पर चित्रित किये गए थे। इन मेंसे सरवाधिक सुन्दर चित्र जो पश्चिव भारत में पाए गए जैन ग्रंथों को सचित्र बनाने के लिए प्रयोग किये गए थे। मुगल बादशाह अकबर, जहागीर और शाह जहा ने अत्यंत कुशल चित्रकारों को संरक्षन प्रदान किया था जो प्राथ्मिक रूप से इतिहास और काब्यों की पांडूलीपियों को चित्रित करते थे। ये पांडूलीपियां आमतोर पर चटक रंगों में चित्रित की जाती थी और उनमें दर्बार के द्रिश्य, लड़ाई तथा शिकार के द्रिश्य और सामाजिक जीवन के अन्य पहलू चित्रित किये जाते थे। अक्सर उपहार के तौर पर भी इन चित्रों का आदान प्रदान किया जाता था और ये कुछ गिने चुने लोगों यानि बादशाह और उसके घनिष्ट जनो द्वारा ही देखे जा सकते थे। पाठ में चलने से पहले इसी प्रिश्ट पर एक चित्र और ये है चित्र संख्या साथ। इस लगों चित्र में दिखाया गया है शिकार के दौरान आराम करते हुए अकबर। ये मुगल लगों चित्र है। अब आए सुनते हैं पाठ। पाठी उन्हों ने अपनी विशिष्ट विशेष्टाओं को सुरक्षित रखा और उनका विकास भी किया। मुगल उदाहरणों का अनुसरण करते हुए शासकों तथा उनके दरबारों के चित्र चित्रित किये जाने लगे। इनके साथ साथ मेवाड, जोधपुर, बूंदी, कोटा और किशन गढ़ जैसे केंद्रों में पौरानिक कथाओं तथा काब्यों के विशयों का चित्रन बराबर जारी रहा। एक ऐसा ही क्षेत्र था आधुनिक हिमाचल प्रदेश के इर्दगेर्द हिमाले की तलहटी का इलाका। प्रिष्ट संख्या 129 इस प्रिष्ट पर एक चित्र है ये है चित्र संख्या 8 यहाँ पर इसका वर्णन है होली खेलते हुए महाराणा राम सिंग द्वितिय राजपूत लगुचित्र कोटा राजिस्थान बलकि पाठ में चलने से पहले इसी प्रिष्ट पर एक और चित् चित्र है क्रिष्ट राधा और उसकी सक्या ये कांगडा का पहाड़ी लगुचित्र है और अब सुनते हैं पाठ सत्रहवी शताब्दी के बाद वाले वर्षों में इस ख्षेत्र में लगुचित्रकला की एक सहस्पून एवं भावप्रवन शैली का विकास हो गया जिसे बसोहिली शैली कहा जाता है यहां जो सबसे लोकप्रिय पुस्तक चित्रित की गई थी वह थी भानुदत्त की रस्मंजरी 1737 में नादिर्शा के आकर्मन और दिल्ली विजय के परिणाम स्वरूप मुगल कलाकार मैदानी इलाकों की अनिश्चित्ताओं से बचने के लिए पहाडी ख्षेत्रों की ओर पलायन कर गए प्रिष्ट संख्या 130 उन्हें वहाँ जाते ही आश्रे दाता तैयार मिले जिसके फलसरूप चित्रकारी की कांगड़ा शैली विकसित हुई 18 शताब्दी के मध्यभाग तक कांगड़ा के कलाकारों ने एक नई शैली विकसित कर ली जिसने लगुचित्रकारी में एक नई जान डाल दी उनकी प्रेड़ना का श्रोत वहां की वैशनों परंपराएं थी थंडे नीले और हरे रंगों सहित कोमल रंगों का प्रयोग और विशयों का काब्यात्मक निरूपन कांगडा शैली की विशेश्ता थी स्मरण रहे कि साधरन स्त्री पूरुष भी बरतनों, दिवारों, कपड़ों, फर्ष आदी पर अपनी कलाकृतियां चित्रित करते थे कला के इन नमूनों में से कुछ ही बच पाते थे इसके विपरीत लगुचित्र राज महलों में साधानी पूर्वकर रखे जाते थे जिससे वे सदियों तक सुरक्षित रहें बंगाल नस्दीक से एक नजर एक शेत्रिय भाषा का विकास जैसा कि हमने प्रारंभ में देखा था, हम अकसर शेत्रों के नाम वहां के निवासियों द्वारा बोली जाने वाली भाषा के अनुसार निर्धारित करते हैं इसलिए हम यह मान लेते हैं कि बंगाल में लोग हमेशा बंगाली या बांगला ही बोलते थे किन्तु यह एक दिल्चस्प बात है कि आज बंगाली संस्कृत से निकली हुई भाषा मानी जाती है प्रारंभीक यानि इसापूर्व प्रथम सहस्राब्दी के मध्यभाग के संस्कृत ग्रंथों के अध्यायन से यह पता चलता है कि बंगाल के लोग संस्कृत से उपजी हुई भाषाएं नहीं बोलते थे तो फिर नई भाषा का उद्भाव कैसे हुआ अगले प्रिष्ट पर जाने से पहले इसी प्रिष्ट पर एक चित्र और यह है चित्र संख्या 10 और यह है सबसे पहली बंगाली रामायन के ताल पत्र की पांडूलिपी के एक प्रिष्ट का चित्र प्रिष्ट संख्या 131 इसा पूर्व चौथी तीसरी शताब्दी से बंगाल और मगद यानि दक्षिन बिहार के बीच वानिजिक संबंध स्थापित होने लगे थे जिसके कारण संभोतह संस्कृत का प्रभाव बढ़ता गया होगा चौथी शताब्दी के दवरान गुप्त वन्शी ये शासकों ने उत्तरी बंगाल पर अपना राजनीतिक नियंत्रन स्थापित कर लिया और वहां ब्राहमनों को बसाना शुरू कर दिया इस प्रकार गंगा की मध्य घाटी के भाशाई तथा संस्कृतिक प्रभाव अधिक प्रबल हो गये और सात्वी शताब्दी में चीनी यात्री यून सांग ने यह पाया कि बंगाल में सर्वत्र संस्कृत से संबंधित भाशाओं का प्रयोग हो रहा था आठवी शताब्दी से पाल शासकों के अंतरगत एक क्षेत्रिय राज्य का उद्भाव हो गया जिसका वर्णन अध्याय दो में आपने पढ़ा है चौदवी से सोलवी शताब्दीयों के बीच बंगाल पर सुल्तानों का शासन रहा जो दिल्ली में स्थित शासकों से स्वतंतर थे अध्याय तीन में इसकी चर्चा हो चुकी है 1586 में जब अकबर ने इस प्रदेश यानी बंगाल को जीत लिया तो उसे सूबा माना जाने लगा उस समय प्रशासन की भाषा तो फार्सी थी लेकिन बंगाली या बांगला एक छेत्रिय भाषा के रूप में विकसित हो रही थी वस्तुतह 15 शताब्दी तक आते आते उप भाषाओं तथा बोलियों का बंगाली समुह एक सामान्य साहित्तिक भाषा के द्वारा एक बद्ध हो गया यह साहित्तिक भाषा उस क्षेत्र के पश्चिमी भाग की बोल चाल की भाषा थी जिसे अब पश्चिम बंगाल कहा जाता है यद्यपी बांगला या बंगाली का उद्वह संस्कृत से ही हुआ है पर यह अपने क्रम विकास की अनेक अवस्थाओं से गुजरी है इसके अलावा गयर संस्कृत भाषाओं का एक विशाल शब्द भंडार जो जनजातिय भाषाओं, फार्सी और यूरोपिय भाषाओं सहित्त अनेक स्रोतों से इसे प्राप्त हुआ है आधुनिक बांगला या बंगाली भाषा का एक हिस्सा बन गया है बांगला या बंगाली के प्रारंभिक साहित्ते को दो श्रेणियों में बाटा जा सकता है एक श्रेणी संस्कृत की रिणी है और दूसरी उससे स्वतंत्र है पहली श्रेणी में संस्कृत महाकाब्यों के अनुवाद यानि मंगल काब्व शाब्दिक अर्थों में श्रुभ यानि मांगलिक काब्वे जो स्थानिय देवी देवताओं से संबंधित है और भक्ती साहित्ते जैसे गवडिये वैशनों आंदोलन के नेता श्री चैतन्य देव की जीवनिया जिसका वर्णन अध्याय आठ में हमने पढ़ा है आदी शामिल है दूसरी श्रेणी में नाथ साहित्ते शामिल है जैसे मैनामती गोपी चंदर के गीत धर्म ठाकूर की पूजा से संबंधित कहानिया परी कथाएं लोग कथाएं और गाथा गीत प्रिष्ट संख्या 132 मैनामती गोपी चंदर और धर्म ठाकूर नाथ लोग सन्यासी होते थे जो तरह तरह की यौगिक क्रियाएं करते थे यह गीत विशेश जो अकसर अभीनीत किया जाता है यह बताता है कि राणी मैनामती ने अपने पुत्र गोपी चंदर को अनेक बाधाओं के सम्मक्ष सन्यास का मार्ग अपनाने को किस प्रकार प्रोटसाहित किया था धर्म ठाकूर एक क्षेत्रिय लोगप्रिय देव हैं जिनकी पूजा अकसर एक पत्थर या काठ की मूर्ती के रूप में की जाती है अब पाठ सुनने से पहले एक प्रशन आपके लिए और वो प्रशन है आपके विचार से द्विटिय श्रेणी की क्रितियां लिखित रूप में क्यों नहीं रखी जाती थी आईए अब सुनते हैं पाठ पहली श्रेणी के ग्रंथों का काल निर्ने करना अपिक्षा क्रित सरल है क्योंकि ऐसी अनेक पांडूलिपियां पाई गई हैं जिनमें यह इंगित किया गया है कि उनकी रचना 15. शताबदी के उत्तरार्ध और 18. शताबदी के मध्य भाग के बीच में की गई थी दूसरी श्रेणी की क्रितियां मौखिक रूफ से कही सुनी जाती थी इसलिए उनका काल निर्ने सही सही नहीं किया जा सकता है वे खास तोर पर पूर्वी बंगाल में लोक प्रिय थी जहां ब्राहमनों का प्रभाव अपिक्षा क्रित कम था आगे के पार्ट से पहले आईए एक शब्द पर विचार करें वो शब्द है पीर पीर एक फार्सी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ है आध्यात्मिक मार्ग दर्शक आईए सुनते हैं पार्ट पीर और मंदिर सोलवी शताब्दी से लोगों ने बड़ी संख्या में पश्चिम बंगाल के कम उपजाओक शेत्रों को छोड़ कर दक्षिन पूर्वी बंगाल के जंगली तथा दलदली इलाकों में प्रवास करना शुरू कर दिया था जियों जियों वे पूर्व की ओर बढ़ते गए वे जंगलों को साफ करके भूमी में धान की खेती करने लगे शने शने स्थानिये मचुआ तथा स्थानन्तरिये खेती करने वाले लोग जो अकसर जन जातिये थे किसानों के नए समुदाई में मिल गए इन्ही दिनों बंगाल पर मुगलों का नियंतरन स्थापित हो गया था जिन्होंने पूर्वी डेल्टा प्रदेश के केंद्रिये भाग में स्थित धाका नगर में अपनी राजधानी स्थापित की अधिकारी और करमचारी लोग भूमी प्राप्त करके अकसर उस पर मस्जीदें बना लेते थे जो इन इलाकों के धार्मिक रुपान्तरन के केंद्रों के रूप में काम आती थी प्रारंभ में बाहर से आकर यहां बसने वाले लोग इन अस्थिर परिस्थितियों में रहने के लिए कुछ ब्यवस्था तथा आश्वासन चाहते थे ये सुख सुविधाएं तथा आश्वासन उन्हें समुदाय के नेताओं ने प्रदान की ये नेता शिक्षकों और निर्णायकों की भूमिकाएं भी आदा करते थे कभी-कभी ऐसा समझा जाता था कि इन नेताओं के पास अलोगिक शक्तियां हैं सनेह और आदर से लोग इन्हें पीर कहा करते थे प्रिष्ट संख्या 133 इस प्रिष्ट में पाठ पर चलने से पहले आईए एक शब्द पर विचार करें जो यहां दाई और दिया हुआ है शब्द है जीववाद इसका अर्थ है यह मानना की पेड़ पौधों, जड़ वस्तुओं और प्राकृतिक घटनाओं में भी जीवात्मा है प्रिष्ट संख्या 133 संत या सूफी और अन्य धार्मिक महानुभाव, साहसी उपनिवेशी, देवत्व प्राप्त सैनिक एवं योद्धा, विभिन हिंदू एवं बाउध देवी देवता और यहां तक की जीवात्माएं भी शामिल थे पीरों की पूजा पद्धतियां बहुत ही लोकप्रिय हो गई और उनकी मजारें बंगाल में सर्वत्र पाई जाती हैं बंगाल में पंद्रवी शताब्दी के बाद वाले वर्षों में मंदिर बनाने का दौर जोरों पर रहा जो उन्नीस्वी शताब्दी में आकर समाप्त हो गया हमने देखा है अध्याय दो और पाँच में कि मंदिर और अन्य धार्मिक भवन अक्सर उन व्यक्तियों या समुहों द्वारा बनाये जाते थे जो शक्तिशाली बन रहे थे वे इनके माध्यम से अपनी शक्ति तथा भक्तिभाव का प्रदर्शन करना चाहते थे बंगाल में साधरन इटों और मिट्टी गारे से अनेक मंदिर निम्न समाजिक समुहों जैसे कालू यानि तेली, कंसारी यानि घंटा धातू के कारिगर आधी के समर्थन से बने थे योरोप की व्यापारिक कम्पनियों के आजाने से नए आर्थिक अवसर पैदा हुए इन समाजिक समुहों से संबंधित अनेक परिवारों ने इन आवसरों का लाव उठाया जैसे जैसे लोगों की समाजिक तथा आर्थिक स्थिती सुधरती गई उन्हों ने इन समारकों के निर्मान के माध्यम से अपनी प्रस्थिती या प्रतिष्ठा की घोशना कर दी जब स्थानिय देवी देवता जो पहले गाओं में छान छप्पर वाली जोपणियों में पूजे जाते थे को ब्राहमनों द्वारा मान्यता प्रदान कर दी गई तो उनकी प्रतिमाएं मंदिरों में स्थापित की जाने लगी इस समय आपके लिए इसी प्रिष्ट पर कुछ करने को और यहाँ पर आपको एक तुलना करनी है और यह तुलना है यहाँ दिये गए मंदिर की तुलना अध्याय दो में दिये गए मंदिर से करें बाई और एक चित्र है यह है चित्र संख्या ग्यारह जो एक दो चाला छपपरदार जोपड़ी का चित्र है और इसी की दाई और चित्र संख्या बारह जो की एक चौचाला मंदिर का चित्र है प्रिष्ट संख्या 134 इस प्रिष्ट में सबसे पहले एक चित्र चित्र संख्या 13 ये चित्र है श्यामपूर मंदिर से पकी मिट्टी की एक पटिया विश्णूपूर जिसमें गोपियों के साथ कृष्ण को दिखाया गया है आएए सुनते हैं पाठ इन मंदिरों की शकल या आकृती बंगाल की छपपरदार जोपणियों की तरह दो चाला यानि दो छटों वाली या चवचाला यानि चार चटों वाली होती थी पाँचमें अध्याय में वर्णित बंगाली गुमबद को याद करें इसके कारण मंदीरों की स्थापत्य कला में विशिष्ट बंगाली शैली का प्रादुर्भाव हुआ अप्यक शाकृत अधिक जटिल चवचाला यानि चार छटों वाली धाचे में चार त्रिकोणिय छटें चार दिवारों पर रखी जाती थी जो उपर तिरियक रेखा या एक बिंदु तक जाती थी मंदिर आमतोर पर एक वरगाकार चवूतरे पर बनाये जाते थे उनके भीत्री भाग में कोई सजावट नहीं होती थी लेकिन अनेक मंदिरों की बाहरी दिवारें चित्रकारियों, सजावटी टाइलों अथ्वा मिट्टी की पट्टियों से सजी होती थी कुछ मंदिरों में विशेश रूप से पश्चिम बंगाल के बांकुरा जिरे में विश्णूपुर के मंदिरों में ऐसी सजावटें अत्यंत उतक्रिष्ट कोटी तक पहुँच चुकी थी प्रिष्ट संख्या 135 मचली भोजन के रूप में परमपरागत भोजन संबंधी आदतें आमतोर पर स्थानी रूप से उपलब्ध खाद्य पदार्थों पर निर्भर करती हैं बंगाल एक नदिये मैदान है जहां मचली और धान की उपज बहुतायत से होती है इसलिए यह स्वभाविक है कि इन दोनों वस्तूओं को गरीब बंगालियों की भोजन सूची में भी प्रमुक स्थान प्राप्त है मचली पकड़ना यहां का मुख्य धंदा रहा है और बंगाली साहित्ते में मचली का स्थान स्थान पर उलेक मिलता है इससे ज्यादा और क्या होगा कि मंदिरों और बौध बिहारों की दिवारों पर जो मिट्टी की पट्टियां लगी हैं उनमें भी मचलीों को साफ करते हुए और टोक्रियों में भर कर बाजार ले जाते हुए दर्शाया गया है इसी प्रिष्ट पर आगे पाट पर चलने से पहले एक चित्र देखते हैं और ये चित्र है चित्र संख्याच चाओदा और ये चित्र है घरेलू उपयोग के लिए मचली तयार करते हुए विशाल लक्ष्मी मंदिर से पकी मिट्टी का एक फलक आराम बाग अब सुनते हैं पाट ब्राहमनों को सामिश भोजन करने की अनुमती नहीं थी लेकिन स्थानी आहार में मचली की लोकप्रियता को देखते हुए ब्राहमन धर्म के विशेशग्यों ने बंगाली ब्राहमनों के लिए इस निशेद में धील दे दी ब्रियत धर्म पुरान जो बंगाल में रचित 13 वी शताबदी का संस्कृत ग्रंथ है ने स्थानी ब्राहमनों को कुछ खास किस्म की मचली खाने की अनुमती दे दी इसी प्रिष्ट पर एक बॉक्स और इसका शीर्षक है योरोप में राष्ट राज्जियों का उदै आए सुनते हैं अठार्मी शताबदी के अंत तक यूरोप के लोग स्वयम को एक सामराज्य जैसे आस्ट्रिया, हंगरी, सामराज्य की प्रजा तथा किसी चर्च जैसे युनानी, रूढिवादी चर्च के सदस्य मानते थे परंतु अठार्मी शताबदी के अंतिम दशकों में लोग स्वयम को एक ऐसे समुदाए के सदस्य के रूप में भी पहचानने लगे, जो एक भाषा जैसे की फ्रेंच या जियमन बोलते थे प्रारंभीक उननिस्वी शताबदी में रूमानिया में विद्यालई पाठे पुस्तकें ग्रीक के स्थान पर रूमैनियन में लिखी जाने लगी और हंगरी में लेटिन के स्थान पर हंगेरियन को राज भाषा के रूप में अपनाया गया यह और इसी प्रकार की अन्य प्रक्रियाओं ने लोगों को यह बोध कराया कि प्रतेक भाषी समुदाए एक अलग राष्ट्र था उन्नीस्वी शताबदी के अंतिम दशकों में इटली और जर्मनी के एकिकरण के लिए हुए आंदोलन ने इस भावना को और अधिक बल दिया सबसे पहले कुछ बीज शब्द बीज शब्दों से तात पर यह है वो शब्द जिनका प्रयोग इस अध्याय में किया गया है तो यह इस प्रिष्ट पर बाईं और दिया हुआ है आईए सुनते हैं बीज शब्द बीज शब्द हैं शास्त्रिये लगहू चित्र पीर और बोली कल्पना करें आप एक राजपूत राजगुमार हैं आप अपनी कहानी किस प्रकार सुनाना पसंद करेंगे फिर से याद करें एक इन दो स्तंभों में मेल बिठाएं साथियों यहाँ पर दो स्तंभ दिये वे हैं और दोनों स्तंभों में अलग-अलग शब्द हैं आपको दोनों स्तंभों में दिये गए शब्दों के बीज में मेल कराना है आईए सुनते हैं सबसे पहले स्तंभ एक या कॉलम वन अनन्त वर्मन जगन्नाथ महोदय पुरम लीला तिलकम मंगल काव्य लगु चित्र अब सुनते हैं कॉलम टू या स्तंभ दो केरल, बंगाल, उडिसा, कांगड़ा, पुरी, केरल मनी प्रवालम क्या है? इस भाषा में लिखी पुस्तक का नाम बताएं तीन, कथक के प्रमुख सनरक्षक कौन थे? चार, बंगाल के मंदिरों की स्थापत्य कला के महतोपूर्ण लक्षन क्या है? प्रिष्ट संख्या 137 आईए विचार करें पांच, चारण भाटों ने शूर वीरों की उपलबधियों की उदगोशना क्यों की? छे, हम जन साधरण की तुलना में शासकों के सांस्कृतिक रीती रिवाजों के बारे में बहुत अधिक क्यों जानते हैं? साथ, विजेताओं ने पूरी स्थित जगन्नात के मंदिर पर नियंतरण प्राप्त करने के प्रयात्न क्यों किये? आठ, बंगाल में मंदिर क्यों बनाए गए? आए करके देखें नव, भवनों, प्रदर्शन कलाओं, चित्र कला के विशेश संदर्व में अपने क्षेत्र की संस्कृति के सरवाधिक महत्वपूर्ण लक्षणों या विशेशताओं का हुवर्णन करें दस, क्या आप क, बोलने, ख, पढ़ने, ग, लिखने के लिए भिन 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 भाषाओं का प्रयोग करते हैं? इन में से किसी एक भाषा की किसी प्रमुख रचना के बारे में पता लगाएं और चर्चा करें कि आप इसे रोचक क्यों पाते हैं? ग्यारह, उत्तरी, पश्चिमी, दक्षणी, पूर्वी और मध्य भारत में से एक-एक राज्य चुने इन में से प्रतेक के बारे में उन भोजनों की सूची बनाएं जो आमतोर पर सभी के द्वारा खाय जाते हैं आप उन में यदि कोई अंतर या समानताएं पाएं तो उन पर प्रकाश डालें बारह, इन में से प्रतेक क्षेतर से पाँच-पाँच राज्यों की एक-एक अन्य सूची बनाएं और यह बताएं कि प्रतेक राज्ये में महिलाओं तथा पुरुशों द्वारा आमतोर पर काउन से वस्त्र पहने जाते हैं अपने निशकर्शों पर चर्चा करें यहां अध्याय नौ समाप्त हुआ